Guys now start our next video lecture. अपनी कड़ी को आगे बढ़ाते हैं। जैसे सबको पता है कि IITJAM का जो मेरा एग्ज़ाम है, अब उसका जो टाइम है ना, दिन पे दिन जो है कम होता जा रहा है। उसकी बीच की जो दूरी है एग्ज़ाम डेट की, अब सिकुड़ती जा रही है। तो अब सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि IITJAM का जो मेरा एग्ज़ाम है, इसको क्वालिफाई कैसे किया जाए, पहली बात। दूसरी बात यह है कि हम कैसे इसमें अपने रैंक को जो है ना सुधार सकते हैं। तो ये वीडियो लेक्चर्स कोई बहुत बड़ा नहीं होने जा रहा है, केवल हम उन मुद्दों पे बात करने जा रहे हैं जिनसे अच्छी खासी तैयारी करने वाले का स्टूडेंट का देखा जाता है कि क्वालिफाई तो कर जाता है बट कहीं एडमिशन नहीं मिलता है, उसका रैंक गिर जाता है। रैंक गिरने के पीछे सबसे बड़ा कारण क्या है? अक्सर जो बच्चे काफ़ी अच्छे रैंक निकाले हैं, अगर उनकी बात को अगर ध्यान से देखा जाए तो उनकी जो एक स्ट्रेटजी थी ना क्वेश्चन सॉल्व करने की, बेसिकली IITJAM में, वो इस तरीके से। सबको पता है कि जो IITJAM का आपका जो एग्ज़ाम है ना, वो थ्री तरीके से यहाँ क्वेश्चंस को पूछा जाता है, पुटअप करते हैं, वो बनाते हैं। थ्री टाइप क्वेश्चंस की उनकी फ्रेमवर्क है। पहला है जो जनरल कंपटीशन स्तर का है, MCQ है। उसके बाद आपका इसमें एक MSQ भी है, एक ये है, और एक आपका जो है ना न्यूमेरिकल आंसर टाइप का क्वेश्चंस बना के पूछा जाता है, मतलब इसकी वैल्यू निकाली जाती है और बताई जाती है कि इसकी वैल्यू क्या है। अब क्वेश्चन यहाँ ये है कि अधिकांशतः स्टूडेंट के दिमाग में कंफ्यूजन रहता है कि सर हम सबसे पहले किस पार्ट को जो है ना करना शुरू करें। ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। अगर इसकी प्लानिंग आप ठीक ठाक कर लेते हैं तो एग्जाम पे आप हावी हो सकते हैं। अदरवाइज इनके चक्कर में अच्छी खासी तैयारी करने वाले स्टूडेंट को देखा जाता है ना कि जिसका बहुत अच्छा रैंक आ सकता था, रैंक गिर जाता है। तो मेरे लिहाज से क्या एक बेस्ट स्ट्रेटजी आपकी हो सकती है इन the examinations period कि आप छोटे-छोटे जो है ना तरीकों से क्वेश्चंस को सॉल्व करिए, मतलब आप MCQ को सॉल्व करने का प्रयास करिए। फर्स्ट अटेम्प्ट द MCQ, जो एक एक नंबर के जो क्वेश्चंस हैं MCQ वाले ना, उसको आप सॉल्व करने का प्रयास करें। दो दो नंबर के जो क्वेश्चंस हैं उस पर भी आप जा सकते हैं। उसके बाद आप इस पे आ जाए, इसको मत सॉल्व करना। बहुत स्टूडेंट्स को मैंने देखा है कि इसको सॉल्व करने लगते हैं। अभी इसके प्रॉब्लम्स के बारे में हम बात करेंगे कि एग्जाम्स के दौरान स्टूडेंट्स किस प्रॉब्लम से गुजरता है, उसके बारे में भी हम यहाँ बात करेंगे और आपको जानना भी वो जरूरी है। ये जब आप सॉल्व कर लिए, जब छोटे-छोटे आप स्टेप बैटिंग करके जब इसको आप खाली हुए, तो आप इस पर आए, जो एक नंबर्स के जो क्वेश्चंस हैं न्यूमेरिकल <clears throat> जो आपको आंसर टाइप के जो क्वेश्चन दिए हैं, जहाँ आपको वैल्यू निकालनी है और नंबर लिखना है, वहाँ टिक नहीं मारना है, इसको आप सॉल्व करें। जब इन दोनों को आप सॉल्व करेंगे ना तो आपका जो कॉन्फिडेंस होगा बूस्टअप होगा। इसको अगर करेंगे तो फंस सकते हैं, क्योंकि ये मल्टीपल सेलेक्टेड क्वेश्चन है, यहाँ ऑप्शंस एक भी सही हो सकता है, एक से ज़्यादा भी सही हो सकता है, और यहाँ सबको पता है पार्शियल मार्किंग की जनरली नहीं है, तो फिर you have in problem.
हो सकता है कि दो ऑप्शन सही था, आपने दो को जगह छोड़ करके कोई दूसरा आपने दो मार दिया, तो फिर आपका सब किए कराए पे पानी फिर जाएगा और यहाँ टाइम भी बहुत ज़्यादा किल होता है। तो आपकी जो स्ट्रेटजी होनी चाहिए <clears throat> मेरे अकॉर्डिंग इस क्वेश्चंस की, इस पे और इस पे पहले आप फोकस करें। उसमें जो इजी क्वेश्चंस हैं उसको सबसे पहले आप सॉल्व करने का प्रयास करें और लास्ट में यहाँ जाने का आप प्रयास करें। पहले इसको सॉल्व मत करें या बीच में भी इसको सॉल्व मत करें, इसके बाद इस पे आप आ रहे हैं और लास्ट में हमेशा मल्टीपल जो सिलेक्टेड क्वेश्चन इसमें एक से ज़्यादा सही होने की संभावना है उसको करने का प्रयास करें। अगर इस स्ट्रेटजी से अगर आप IITJAM का क्वेश्चंस पेपर अगर आप सॉल्व कर रहे हैं ना, तो डेफिनेटली जो एक लैक आ सकता है कॉन्फिडेंस में, जो लैकिंग देखी जाती है जब स्टूडेंट इस पर अधूरा जाता है ना, तो फिर उसकी एक कॉन्फिडेंस जो कहीं बूस्टअप एग्जाम में होना चाहिए वो लैक होने लगता है। तो लैक होने का रीजंस क्या है कि ये जो प्रॉपर जो इसको करने का जो एक वे है ना, अगर वो आपके दिमाग में नहीं है, सेटअप में नहीं है, तो फिर ये प्रॉब्लम है। इसको, इसको तब इसको आप सॉल्व करें, डेफिनेटली आपको इसका फायदा मिलेगा। तो थैंक यू गाइस, जय हिंद।